किसान भाइयों राम राम। मैं आपको आज एक ऐसे पेड़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जो अगर खेतों में उग जाए ना तो उसके नीचे एक भी फसल नहीं होगी, ना तो रबी की होगी ना खरीफ की फसल होगी, बस खेत खाली का खाली रह जाएगा। देखो चारों तरफ फसल है लेकिन इस पेड़ के नीचे नहीं है। ये पेड़ का नाम है बबूल, जो राजस्थान में स्थानीय भाषा में किकर कहते हैं। अगर किसान भाइयों आपको फसल उगानी है इस पेड़ के नीचे, तो आपको फसल से पहले इस पेड़ की टहनियों की कटाई करनी होगी, तब जाकर इस पेड़ के नीचे फसल होगी, अन्यथा इस पेड़ के नीचे कुछ भी नहीं होगा। चारों तरफ फसल है अच्छी, चारों तरफ देख लो कहीं पर भी। उधर खेजड़ी भी है, खेजड़ी के पास भी अच्छे से नहीं है, और इस बबूल के नीचे कुछ भी नहीं है। देख सकते हो आप कितना नुकसान होता है किसान भाइयों को। कुछ भी नहीं है, एकदम खाली है। और आपको मैं उधर खेजड़ी के पास दिखाता हूँ नज़दीक जाकर कितने अच्छे चने हैं। अगर उस बबूल की टहनियों की कटाई नहीं की जाती है ना, तो फसल कुछ भी नहीं होता उनके नीचे। अब देखो खेजड़ी की कटाई छटाई नहीं की गई है, फिर भी देखो कितने अच्छे हैं। और उस बबूल के पास देखो उतना खाली पड़ा है सब कुछ। तो बस आपको बताने के लिए यही वीडियो बना रहा हूँ मैं कि बबूल के पेड़ को, टहनियों को हमेशा फसल बोने से पहले काट लेना चाहिए ताकि किसान भाइयों को नुकसान ना हो।